हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sujay Infotech में। मैं हूं सुजय और आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे YouTube पर पढ़ाने के लिए पीडीएफ नोट्स यानी कि स्टडी मटेरियल कैसे बनाएं, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से। चलिए सीखते हैं। उसके पहले आपसे कहना चाहेंगे कि अब तक भी आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। चलिए हम आपको बताते हैं कि अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से ही एक अच्छे क्वालिटी का स्टडी मटेरियल बना करके आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन से ही एक स्क्रीन एजुकेशनल वीडियोज़ कैसे बना सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको दो एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। पहला है Screen Reconder, जिसे आप अपने स्क्रीन को रिकॉर्ड कर पाएंगे। इस ऐप का लिंक हम अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। दूसरा एप्लीकेशन होगा कैम स्कैनर, जिसके माध्यम से आप किसी भी बुक के पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी कि किसी भी बुक के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन या नोट्स जो वगैरह हो उसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के कैमरे से स्कैन करके उसे पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इन दोनों एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि आप पीडीएफ कैसे बना सकते हैं किसी भी बुक के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को। तो सबसे पहले आपको इस कैम स्कैनर वाली एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस शो होंगे। उसके बाद सिंपल आपको इस कैमरे वाली आइकन पर टैप करके आपको अपने फ़ोटोज़ के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसे क्लिक कर लेना है। तो चलिए हम अपने जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसे पहले क्लिक करते हैं। इस पर हमने क्लिक किया और ये हमारे सामने हमारा बुक का फ़ोटो आ रहा है। तो इसमें कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसे हम क्लिक कर लेते हैं। यहाँ से हम अपना फ्लैश लाइट ऑन कर लेते हैं और हम इसे पहले क्लिक कर लेते हैं। इसे आप अच्छे तरीके से एडजस्ट करके क्लिक कर लें। तो ये फ़िलहाल क्लिक हो चुका है। इस तरीके से जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से मार्क दिखेगा। इसे आप अपने अनुसार एडजस्ट करके क्रॉप कर सकते हैं। जैसा कि हम इतना क्रॉप कर दे रहे हैं, यह साइड वाली जो एरियाज है इसे आप भी क्लिक कर ले, यानी कि परफेक्ट तरीके से बना ले और सिंपल इस नेक्स्ट पर क्लिक करें। इस तरीके से इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ है ओरिजिनल, जिसे आप ओरिजिनल फॉर्मेट में रख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं सबसे बेहतरीन के लिए तो यहाँ लाइटन रखिए या मैजिक कलर। फिलहाल हम इसे मैजिक कलर में ही रहने देते हैं और सिंपल इस सेव पर क्लिक करते हैं। सेव पर क्लिक करने के बाद आपको अगर और इसमें पेज ऐड करना है, यानी कि अगर आप चाहते हैं कि और सारे पेज स्कैन हो तो सिंपल इस पर क्लिक करके आप स्कैन कर सकते हैं, या यहाँ पर टैप करके आप फिर से दूसरा पेज को स्कैन कर सकते हैं। फिलहाल हम एक ही पेज को बता रहे हैं और सिंपल आप इस पीडीएफ पर क्लिक करें। ये अब जो हमने क्लिक किया है पीडीएफ में हमारे फ़ोन में सेव हो चुका है। चलिए अब हम इसको आपको कैसे पढ़ाना है वो हम दिखाते हैं।
यह पीडीएफ आपके फ़ोन में सेव हो चुका है। चलिए देखते हैं कहाँ पे सेव हुआ है। इसके लिए हम अपने मोबाइल फाइल में गए और यहाँ से गए डिवाइस मैनेजर यानी कि डिवाइस स्टोरेज है उसमें, और एक फ़ाइल हमको मिला कैम स्कैनर यानी कि इसी एप्लीकेशन के नाम का, उस पर क्लिक किए और जैसे ही क्लिक किए तो यहाँ नीचे हमें वही पीडीएफ देखने को मिल रहा है। तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है। इस तरीके से यह ओपन हो जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि इतने हाई क्वालिटी में यह स्कैन हुआ है। इस तरीके से आपको स्कैन कर लेना है और इस एप्लीकेशन में यहाँ पर एक टूल्स आपको दिख रहा होगा, ब्रश टूल्स, जिसके माध्यम से आप अपने बच्चे को आसानी पूर्वक एक्सप्लेन कर पाएंगे। जैसा कि हम यहाँ से कर पा रहे हैं, आप ठीक इसी तरीके से पढ़ा पाएंगे। इसी तरह बहुत सारे यूट्यूबर पढ़ाते हैं। जैसा कि है, निम्नलिखित राज्यों में कौन सा राज्य बांग्लादेश से अपनी सीमा नहीं बनाती, तो जैसा कि इसका ऑप्शन बी सही है तो आप अपने स्टूडेंट्स को बी पर टिक करके इस तरीके से हम माउस से कर रहे हैं तो थोड़ा सही नहीं हो पा रहा है, आप पेन यूज़ कर सकते हैं। हमने एक वीडियो में बताया कि अपने मोबाइल फ़ोन के लिए खुद से टच पेन कैसे बना सकते हैं स्टडी मटेरियल के लिए, यानी कि स्टडी पढ़ाने के लिए। वो वीडियो आपको इस आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसे भी आप देख सकते हैं। उसमें बताया गया है कि आप खुद से टच पेन कैसे बना सकते हैं, जो कि मार्केट में 500 से लेकर हज़ार रुपये मिलता है। आप खुद एक ख़राब पेन का यूज़ करके आप टच पेन बना सकते हैं, उसे आप देख लें। इस तरीके से आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, पढ़ा सकते हैं। इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन से। तो कुछ यही तरीका था जिसके माध्यम से हम लोगों ने जाना कि स्टडी मटेरियल और एजुकेशनल वीडियोज़ कैसे बना सकते हैं। I hope यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर अपने दोस्तों के साथ।